जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। तो ये है Redmi Note 13 Pro 5G, जहां 200 मेगापिक्सल मेन कैमरा OIS के साथ 120 हर्ट्ज AMOLED और फर्स्ट टाइम Redmi series में in display fingerprint scanner, Gorilla Glass Victus और 5100 mAh की बैटरी मिलती है। तो करते हैं इसकी unboxing और Initial Impression शेयर करता हूँ क्या कैसे दिया हुआ है। बाकी आप कहोगे तो इसका रिव्यू भी कर सकते हैं आने वाले टाइम में। सबसे पहले यहाँ पर एक अच्छी चीज़ मिलेगी। अच्छी चीज़ मतलब बॉक्स में सब कुछ, और सब कुछ में भी मतलब ये जो कवर दे रखा है ना, ये सॉफ्ट और अच्छी क्वालिटी वाला है। उसके बाद यहाँ फ़ोन है और 67 वोल्ट का एक फास्ट चार्जर है ये, साथ में type A to type C cable. उसके बाद ये है मेरे पास जो ये कलर है, ये है कोरल पर्पल। सबसे पहले कैमरे पे ध्यान जाता है, सिमेट्रिकल बॉक्स डिजाइन दे रखा है, तीन कलर शो होते हैं इसमें थोड़े अलग अलग। और इस फोन का वेट है 187 ग्राम। अब आप कहेंगे 187 ग्राम तो और भी फोन होते हैं, बट इसके अंदर 5100 mAh की बैटरी है, उसके साथ इसका वेट बैलेंस काफी अच्छा किया हुआ है। और साथ में इसके पीछे ग्लास बैक है, साइड में जो फ्रेम है ये पॉलीकार्बोनेट है, फ्लैट फ्रेम है, और कॉर्नर्स को अलग से यहाँ पर हल्का हल्का कट किया हुआ है, जिसकी वजह से ना कंफर्टेबल फील होता है फोन। मुझे डिजाइन अच्छा लगा, सटल सा है, मिनिमल सा है। एंड फ्रंट में भी अगर आप देखोगे चीनो बेजल्स बहुत कम है। सो ओवरऑल डिजाइन पे अच्छा काम किया हुआ इन्होंने। और अच्छा ये लगेगा आपको देख के कि इस फोन के अंदर 3.5 mm जैक मिल जाता है, जो कि आपको भी पता है बीस हजार रुपए से ऊपर जहां जाना शुरू करते हैं गायब हो रहे हैं सब। और ये फोन हाई रेज ऑडियो को भी सपोर्ट करेगा। I R blaster है, नीचे की तरफ यहाँ पे दो सिम लगा सकते हो आप, मेमोरी कार्ड का ऑप्शन नहीं है। और डुअल स्टीरियो स्पीकर है इसके अंदर, I P fifty four splash resistant है। और जो हैप्टिक मोटर दे रखा है ये भी एक तो फ्लैगशिप वाला आता है वैसा नहीं है, बट एकदम जो नॉर्मल वाला आता है ना उससे बेटर क्वालिटी का है। एक्स एक्सिस मोटर यहाँ मेंशन भी है। और इस बार यहाँ पे जो आप Display देख रहे हैं ना, इस पे सबसे पहले फर्स्ट टाइम Redmi series में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर आ गया। Last time Redmi Note 12 Pro में भी साइड स्कैनर था, लेकिन इस बार यहाँ पर in display fingerprint scanner optical वाला है और ये फास्ट काम करता है। वैसे ये देख सकते हो आप, अनलॉक। Display 6.67 इंच की है, फुल एच डी प्लस प्लस, क्योंकि ये 2712 बाय 1220 रेजोल्यूशन की Display है, तो आप 1.5 के भी बोल सकते हो। और चिन और बेजल्स तो यहाँ पे काफी ज्यादा कम है, 94% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है। 120 हर्ट्ज की amoled display है जो 30 टू 120 हर्ट्ज पे स्विच होता रहता है। और अगर Display क्वालिटी की बात करें, ये 12 बिट Display है, 68 बिलियन कलर्स ऑप्शन के साथ आता है। बट इन रियल लाइफ जो इस पे कलर्स आ रहे हैं, जो मैं देख रहा हूँ, अब इस फोन का ऑफिशियल प्राइस मुझे नहीं पता, बट आपको पता ही है अंडर थर्टी थाउजेंड ही आएगा। बहुत अच्छी Display क्वालिटी है इसकी, कलर्स काफी अच्छे आ रहे हैं। ब्राइटनेस की बात करें तो 500 nits typical, peak brightness 1800 nits जा सकता है। And peak brightness, normal brightness, इस वीडियो को देखिए मेरी। तो यहाँ पर Display ब्राइट फील होगी। वाइड वन एल वन है, एच डी आर टेन का सपोर्ट देखने को नहीं मिला भाई मुझे Display के साथ, बट सेम टाइम ये डॉल्बी विजन को सपोर्ट करता है ये Display. तो जो भी कंटेंट डॉल्बी विजन को सपोर्ट करता है, नेटफ्लिक्स पे होता है ना, वहां पर ये आप अलग से एक्सपीरियंस कर सकते हो। और Display प्रोटेक्शन यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास विक्टस दे रखा है। और Display वैसे पीडब्ल्यूडी डिमिंग वगैरह को भी सपोर्ट करता है। बात करें अगर परफॉर्मेंस और कैमरा की, पहले परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं। फर्स्ट टाइम ये फोन टेस्ट कर रहा हूं मैं इस प्रोसेसर के साथ, Snapdragon 7s Gen 2 Processor है ये। ये प्रोसेसर 4 नैनोमीटर पे काम करता है। Snapdragon 7 plus Gen 2 अलग है, जो पोको फोन में आया था उसके बाद किसी फोन में आया नहीं। ये है Snapdragon 7s Gen 2, LPDDR4X RAM है, UFS 2.2 storage है। अंतुतु स्कोर इसका 6 लाख के आसपास आता है। थ्रोटल टेस्ट किया तो थ्रोटल करता हुआ नहीं दिखा ग्राफ में। और gaming ऑप्शन जब मैंने चेक किया यहाँ पर, लॉन्ग टाइम गेम तो नहीं खेला है, मैं इनिशियल चेक कर रहा था, तो यहाँ दिखा स्मूथ पे एक्सट्रीम का ऑप्शन है, HDR पे भी एक्सट्रीम का ऑप्शन है, यानी कि 60 FPS unlock है और गेम प्ले अच्छा हो रहा है। It's not a gaming phone, but ये वैसे फोन है जैसे कि कैजुअल अच्छी gaming हो रही है। और 120 हर्ट्ज ऑप्टिमाइजेशन मोस्टली जगह काम कर रहा है, तो फोन का परफॉर्मेंस वैसे सही लग रहा है यहाँ पे। बाकी मैं और टेस्ट करूंगा। लेकिन अगर बात करें सॉफ्टवेयर की, इसके अंदर मिलता है एंड्रॉइड 13। फ्यूचर में इसको 3 साल का एंड्रॉइड अपडेट, 4 साल का सिक्योरिटी अपडेट मिलेगा और MIUI 14 के साथ आता है। लेकिन ये फोन भाई 2024 में लॉन्च हो रहा है, एंड्रॉइड 14 के साथ आना चाहिए था। अभी क्या है 13 के साथ आया, एंड्रॉइड 14 मिलेगा इसको। वैसे Xiaomi का एक ट्वीट भी था कि इंडिया में हाइपर ओएस आने वाला है, वो सब भी फ्यूचर में देखने को मिल सकता है। लेकिन हाँ, अभी एंड्रॉइड 13 ही मिलेगा इसमें। वैसे पहली बार फोन सेटअप करने के बाद इसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा ब्लोटवेयर देखने को मिलते हैं, आपको एक एक करके अनइंस्टॉल करना पड़ेगा और मोस्टली अनइंस्टॉल हो जाते हैं। बाकी यहाँ पे MIUI dialer मिलता है, बिना अनाउंसमेंट कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और अगर बात करें कैमरा की, तो यहाँ पे मेन कैमरा 200 मेगापिक्सल है। मेन कैमरे में OIS भी मिलता है, अल्ट्रा वाइड 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो है। 200 के साथ 8 मेगापिक्सल डाला हुआ है। वैसे ये फोन में 200 मेगापिक्सल का मोड तो मिलेगा ही, लेकिन नॉर्मल मेन कैमरे से आप 1x, 2x, up to 4x तक फोटोज ले सकते हैं। वैसे 4x तक काफी यूजेबल आ जाती है। और मैंने काफी सारी फोटोज क्लिक करी। मैंने क्या नोटिस किया, सबसे पहले Redmi Note 12 Pro भी मैंने टेस्ट किया हुआ है, तो मैंने नोटिस किया एक तो अगर लो लाइट में आप मेन कैमरे से फोटो क्लिक करते हो जहाँ पे लाइट कम है, जैसे ये नज़ारा कुछ ऐसा सा दिख रहा था, बट फोटो क्लिक करने के बाद काफी ब्राइट फोटो लेता है। ब्राइट ही नहीं, इसमें डिटेल भी अगर आप पत्तों पे देखेंगे। और भी फोटोज मैंने नाइट टाइम में क्लिक किए लो लाइट में, फोटोज ब्राइट है, लाइट भी बैलेंस कर ले रहा है और पोर्ट्रेट मोड की फोटोज भी अच्छी आ रही हैं। तो ये फोन मेरे पास अभी आया, मैं फोटोज क्लिक कर रहा था, अभी धूप नहीं निकली है, सनलाइट वाली फोटो तो नहीं है मेरे पास, लेकिन जो फोटोज में कलर्स हैं और जो डिटेल्स हैं वो देखने को अच्छी मिल रही हैं। बाकी ultra wide angle camera 8 megapixel है, डे लाइट में आपको डिटेल मिल जाएंगी, ठीक लगेंगी फोटो। जहां लो लाइट होती है नॉइज मिलेगा, फोटो सॉफ्ट हो जाती है। ये वैसा ही है, बट जो मेन कैमरा है क्लियर लास्ट ईयर के कंपैरिजन में इंप्रूवमेंट है। 4K 30 FPS video shoot कर सकते हो आप। ये वीडियो मैंने चलते हुए शूट किया हुआ तो आपको अंदाजा लग जाएगा यहाँ पे स्टेबिलिटी का। और बाकी यहाँ पर आप 1080p 60 FPS जा सकते हैं 4K 30 FPS तक। और अगर बात करें सेल्फी कैमरे की, तो यहाँ पे 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है। सेल्फी के बारे में मैं कहूँगा इसको आप डिसेंट टाइप बोल सकते हो। मैंने मल्टीपल सेल्फी क्लिक करी है। 1080p quality तक आप वीडियो शूट कर सकते हो। सो ये था सब कुछ Redmi Note 13 Pro के बारे में। ये फोन तीन ऑप्शन में मिलेगा, eight G B RAM one twenty eight G B storage, eight G B RAM two fifty six G B storage and twelve G B RAM two fifty six G B storage. इसका अभी मुझे एग्जैक्टली प्राइस नहीं पता, बट वही है, मुझे लगता है offer वगैरह के साथ अंडर 25 के आना चाहिए। Let's see exact price क्या होता है, क्योंकि उसके बाद बेटर ओपिनियन बनता है। बाकी आप भी बताइएगा और कोई वीडियो चाहिए, कंपैरिजन रिव्यू जो भी है। लेकिन ये कह सकते हैं इस बार इसका Display मुझे अच्छा लगा, इसका मुझे मेन कैमरा इंप्रूवमेंट अच्छा लगा और परफॉर्मेंस भी यहाँ पर डिसेंट है, पहले से बेटर ही है। और three point five M jack bonus point है। अब ये बोनस हो गया, होना तो सभी में चाहिए लेकिन सब देते नहीं है। बाकी आप बताओ आपको कैसा लगा ये फोन, कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।